दोस्तों हमारे फ़ोन में इसी डेवलपर ऑप्शन सेटिंग में कुछ सेटिंग आपको ऑन करना है, उसके बाद जो है आप आपके फ़ोन में स्पीड सर्च कर सकते हो, क्योंकि आमतौर पे आप जब आपके फ़ोन को सर्च करते हो तो मिनिमम दो घंटा या ढाई घंटा या डेढ़ घंटा तो लगता ही है। तो आज मैं दोस्तों आपको ये डेवलपर ऑप्शन का कुछ सेटिंग बताऊंगा, उसके बाद आप आपके फ़ोन को ज्यादा से ज्यादा 30 मिनट के अंदर आप आपके फ़ोन को फुल चार्ज कर सकते हो। तो ये स्पीड चार्ज कैसे होगा आप इस वीडियो को ध्यान से देखना शुरू से लेकर लास्ट तक। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही यूट्यूब चैनल Apps update में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना नमस्कार चलो देखते हैं, let's get started.
तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले एक रिक्वेस्ट है, जो वीडियो देख पा रहे हो इसी खुशी में वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ जो बेल है ये ऑल बेल पे आपको दबा के रख देना है और उसके नीचे जो कमेंट बॉक्स देख पा रहे हो यहाँ पे कमेंट कर देना है डेवलपर स्पीड चार्जिंग ऑन करके, ठीक है। ये कमेंट कर देना, कमेंट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों सबसे पहला जो सेटिंग है आपको आपके फ़ोन के डेवलपर सेटिंग पे करना है और ये डेवलपर सेटिंग आपके फ़ोन में नहीं होता है, ये डेवलपर सेटिंग को ऑन करना पड़ता है और इसी डेवलपर सेटिंग पे आपको कुछ चार्जिंग इनेबल करना होगा स्पीड का, जिसके बाद आपका फ़ोन जल्दी चार्ज हो जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ये सेटिंग ऑन करने के लिए आपके फ़ोन में अबाउट फ़ोन रहेगा, नहीं तो अबाउट डिवाइस रहेगा। इसी अबाउट फ़ोन अबाउट डिवाइस में आपको क्लिक करना होगा। और अगर आपके फ़ोन ओप्पो फ़ोन है, वीवो फ़ोन है, तो यहाँ पे बिल्ड वर्जन आएगा। जैसे कि मेरा शाओमी फ़ोन है, रेडमी फ़ोन है, तो यहाँ पे ओएस वर्जन आया है। तो आपके या तो बिल्ड वर्जन या ओएस वर्जन, दोनों से एक आएगा। तो इसी वर्जन में ओएस वर्जन या बिल्ड वर्जन में गिनती करके आपको सात बार दबाना होगा। जैसे कि मैं एक बार, दो बार, तीन बार और फिर चार बार और फिर ये देखो सात बार टोटल दबाया। उसके बाद देखो you are now a developer इस तरफ से होगा और ये you are now a developer आएगा। उसके बाद आपको बैक कर देना होगा। बैक कर देने के बाद फिर आपके फ़ोन के सेटिंग पे, सर्च सेटिंग पे क्लिक करना होगा। डेवलपर, डेवलपर लिख के आपको सर्च करना होगा। उसके बाद डेवलपर लिख के सर्च करने के बाद पहले सेटिंग पे आ जाएगा डेवलपर ऑप्शन, इसी में आपको क्लिक करना होगा। और इसमें क्लिक कर देने के साथ साथ सबसे पहला सेटिंग आपको मिल जाएगा जो कि पहले ही दो तीन नंबर पे, जो कि कीप स्क्रीन ऑन। आपके फ़ोन में जब चार्ज लगाते हो इसीलिए आपका फ़ोन लेट से चार्ज होता है, दो से डेढ़ घंटा इसीलिए लगता है क्योंकि यहाँ पे एक सेटिंग ऑन है। जैसे कि यहाँ पे कीप स्क्रीन ऑन ये ऑन है और यहाँ पे लिखा भी है screen will never sleep while charging, मतलब कि ये है कि आप जब चार्ज पे लगाते हो आपके फ़ोन का स्क्रीन कभी स्लीप मोड में नहीं जाएगा, डिस्प्ले ऑन होता जाएगा। तो इसकी वजह से आपका फ़ोन का स्पीड चार्ज का नहीं होता है। तो यहाँ पे सबसे पहला सेटिंग ये आपको बस बंद कर देना होगा। ये हो गया पहला सेटिंग। उसके बाद दोस्तों दूसरा सेटिंग करना है और दूसरा सेटिंग क्या है दोस्तों, जो हमारे फ़ोन में जो ऐप्स होता है, जितना भी फ़ोन में ऐप्स है उन ऐप्स का एक्टिविटी होता है। जैसे कि अभी मैं इस यहाँ से सेटिंग से बाहर आया, अगर मैं व्हाट्सएप पे जाता हूँ और व्हाट्सएप पे जाके व्हाट्सएप पे जो भी किसी से बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे एक एक्टिविटी चल रहा है बैकग्राउंड में, उसको बोलते हैं एक्टिविटी। चाहे मैं इंस्टाग्राम पे जाता हूँ तो यहाँ पे एक एक्टिविटी चलता है। तो हम क्या करते हैं, हमारे फ़ोन में जब चार्ज पे लगाते हैं तो उस टाइम हमारे फ़ोन में चाहे सौ ऐप हो या डेढ़ सौ ऐप हो, जितना भी ऐप हो उन सारे ऐप्स का बैकग्राउंड में एक्टिविटी चलते रहते हैं, जिसकी वजह से दोस्तों आपका फ़ोन धीरे धीरे चार्ज होता है। तो इसीलिए सबसे पहले आपको डेवलपर ऑप्शन सेटिंग पे आपको और एक सेटिंग बंद करना है। तो ये सेटिंग बंद करने के लिए बिल्कुल नीचे आ जाना है, थोड़ा नीचे आ जाना है, ठीक है। नीचे आ जाने के बाद यहाँ पे ऐप्स करके देखने को मिलेगा, यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे जैसे कि मीडिया, फिर यहाँ पे ऐप्स, तो यहाँ पे ऐप्स देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आपको देखना डोंट कीप एक्टिविटीज, जो कि यहाँ पे लिखा है destroy every activity as soon as the user leave it leaves it, मतलब कि जो भी ऐप में हम जाते हैं उसमें से जैसे ही हम बाहर आ जाते हैं तो वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा, वो ऐप का एक्टिविटी खत्म हो जाएगा। तो ये ऑफ रहेगा, तो बस आपको इसको बस ऑन कर देना होगा। और ये ऑन कर देने के बाद क्या होगा, डोंट कीप एक्टिविटीज, मतलब कि एक्टिविटी रहेगा ही नहीं, ठीक है। तो आपका फ़ोन में जल्दी चार्ज होने लगेगा। ये दोनों सेटिंग डेवलपर का है, आपको अभी के अभी ऑन करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, और ये हो गया सेटिंग। और ये सेटिंग कर देने के बाद अभी आपको आपके फ़ोन में तीसरा सेटिंग करना है। अभी दूसरा सेटिंग बताया, अभी तीसरा सेटिंग करना है। और ये तीसरा सेटिंग करने के लिए फ़ोन के सेटिंग पे जाना होगा। और फ़ोन के सेटिंग पे जाने के बाद हर एंड्रॉयड फ़ोन में एक आ, सेटिंग मिलता है, जिस सेटिंग का नाम होगा बैटरी। अगर आपका फ़ोन में बैटरी का सेटिंग नहीं मिल रहा है तो ऊपर डायरेक्टली आप लिखो, यहाँ पे लिख के सर्च कर दो, बैटरी डायरेक्टली मिल जाएगा, ठीक है, इस तरह से। और फिर मिल जाने के साथ साथ इसी बैटरी पे क्लिक करना होगा। और कर देने के बाद यहाँ पे देखना एक एडिशनल फीचर्स करके देखने को मिलेगा, या तो एडवांस सेटिंग, तो इसी एडिशनल सेटिंग या एडिशनल फीचर्स या एडवांस सेटिंग पे क्लिक करना होगा। और फिर कर देने के बाद यहाँ पे एक सेटिंग मिलता है जिसका नाम होगा clear cache when device is locked. तो आपको यही clear cache when device is locked इसमें क्लिक करना होगा। और ये क्या है, clear clear cache when device is locked, मतलब कि ये है जैसे कि हम अभी देखो, हम अभी जितना भी ऐप यूज़ कर रहे हैं, जैसे व्हाट्सएप में गए थे, इंस्टाग्राम पे जाए थे, जैसे हम इसमें क्लिक करते हैं तो यहाँ पे इंस्टाग्राम का ये आया है इसमें, और फिर यूट्यूब भी चल रहा है, फिर बैकग्राउंड में ये भी चल रहा है। तो ये होता है एक एक्टिविटी, जितने हम ऐप यूज़ करते हैं ये एक्टिविटी होते रहते हैं। ये क्या होगा इस सेटिंग से, इस सेटिंग से ये होगा कि बैटरी सेवर पे clear cache when device is lock, जैसे ही हम डिवाइस को लॉक करेंगे, लॉक करके चार्ज में लगाएंगे, फिर ये जितना भी जितना ये ऐसे सेव है ना, ये सेव नहीं रहेगा। हम ऐसे क्या करते हैं, एक एक को इस तरफ से हटाते हैं, एक एक के हटाते हैं, लेकिन ये एक एक हटाने का जरूरत नहीं है। इस सेटिंग से क्या होगा, यहाँ पे नेवर को हटा के इन वन मिनट कर दो। जैसे ही इन वन मिनट कर दोगे, फिर आपका फ़ोन का डिवाइस को जैसे आप स्विच मतलब ऑफ करोगे, ऑफ करके चार्जिंग पे लगाओगे, लगाने के साथ साथ आपका फ़ोन क्या होगा, जैसे कि मैं अभी डिवाइस को लॉक किया और फिर चार्जिंग पे लगाया, चार्जिंग पे लगाने के साथ चार्जिंग हो रहा है और बैकग्राउंड में जितना भी ऐप्स था वो ऑटोमेटिकली क्लियर हो जाएगा। ये सेटिंग ये है, काफ़ी इंटरेस्टिंग सेटिंग है, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों ये हो गया, उसके बाद ये हो गया तीसरा सेटिंग। और अभी चौथा सेटिंग बहुत ही ज़रूरी सेटिंग है, क्योंकि दोस्तों इसी सेटिंग की वजह से आपका फ़ोन में बैटरी बहुत ही धीमे चार्ज होता है। तो ये सेटिंग कौन सा है, सबसे पहले आपको आपके फ़ोन के सेटिंग पे जाना होगा और फ़ोन की सेटिंग पे जाने के बाद आपको आपके फ़ोन के सेटिंग पे यहाँ पे आके सर्च सेटिंग पे ऐप्स लिख के सर्च करना होगा। ऐप्स, ऐप्स लिख के जैसे सर्च करोगे तो ऐप्स लिख के सर्च करने के साथ साथ आ जाएगा जैसे कि ऐप्स, तो आपको इसी ऐप्स पे क्लिक करना होगा और इसी ऐप्स पे क्लिक कर देने के बाद एक हो आएगा सिस्टम ऐप सेटिंग, दूसरा आएगा मैनेज ऐप्स। तो आपको करना क्या होगा, मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना होगा। तो मैनेज ऐप्स पे दोस्तों क्लिक कर देने के साथ साथ इस तरह का जितना भी आपके फ़ोन में ऐप्स होगा सारा का सारा ऐप यहाँ पे दिखाएगा। लेकिन हम क्या करते हैं, जिस ऐप में ज़्यादातर रील्स या यूट्यूब पे शॉर्ट्स देखते रहते हैं उस टाइम हमारा क्या होता है, जैसे कि एक के बाद एक शॉर्ट देखते रहते हैं, जैसे ये देखो शॉर्ट देखते रहते हैं तो उस टाइम जो बैकग्राउंड में प्रोसेस होते रहते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, ये सेटिंग ऐप मैनेजमेंट में जैसे हम चार्ज पे लगाते हैं वो रेस्ट्रिक्टेड होता रहता है, मतलब कि बैटरी पे बैकग्राउंड में चलते रहता है। तो ये सेटिंग आपको एक बंद करना है। तो जैसे कि मैं यूट्यूब दिखाता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ, अगर आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो आप डायरेक्टली सर्च भी कर सकते हो, आखिर यूट्यूब तो नीचे ही मिलेगा वाई, ये देखो यूट्यूब, तो यहाँ पे मैं यूट्यूब पे क्लिक करता हूँ। तो यूट्यूब पे क्लिक कर देने के साथ साथ यूट्यूब पे आने के बाद देखना बिल्कुल नीचे बैटरी सेवर मिलेगा, तो इसी बैटरी सेवर पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे देखना आपके फ़ोन में ये बैटरी सेवर पे सेव रहेगा जो कि रिकमेंडेड दिखाएगा। और फिर यहाँ पे ये करना क्या होगा, बैटरी सेवर को हटा के यहाँ पे देख पा रहे हो जो कि रेस्ट्रिक्टेड बैकग्राउंड एक्टिविटी, और यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे लिखा भी है apps will be closed to save power, तो इसमें आपको कर देना है, फिर ओके पे सिलेक्ट कर देना है। और यहाँ पे ये क्लिक कर देने के साथ साथ यहाँ पे देख सकते हो जो कि ये रेस्ट्रिक्टेड बैकग्राउंड एक्टिविटी, मतलब कि ये बैकग्राउंड में जो एक्टिविटी होते रहते हैं, जो बैटरी पे हमारा इफेक्ट होता है, वो एक्टिविटी अभी इस फोन में मतलब कि नहीं होगा, यूट्यूब में नहीं होगा। तो इसी तरह से आप यूट्यूब अगर ज़्यादा यूज़ करते हो तो यूट्यूब पे कर लो, अगर आप फेसबुक पे ज़्यादातर वीडियो वगैरह देखते हो तो फेसबुक पे भी कर लो। जैसे फेसबुक पे आओगे, ये हर ऐप में यहाँ पे मिलता है बैटरी सेवर, तो ये बैटरी सेवर को हटा के यहाँ पे देख सकते हो रेस्ट्रिक्टेड बैकग्राउंड एक्टिविटी, यहाँ पे ओके कर देना है। और यहाँ पे लिखा भी है apps will be close to save power. ये चार सेटिंग अभी करो और फिर देखना आपके फ़ोन में ये चार सेटिंग कर देने के बाद जैसे आपके फ़ोन में चार्ज को लगाओगे और फिर आपके फ़ोन में टर्बो चार्जिंग ऑन हो जाएगा, पूरी तरफ से स्पीड चार्ज ऑन हो जाएगा। जैसे कि देख पा रहे हो पूरा स्पीड चार्ज इस तरफ से हो जाएगा, वो भी आधा घंटे के अंदर आपका फ़ोन फुल चार्ज होगा।
तो दोस्तों जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव टू लाइव दिखाया, इन सारे सेटिंग को जैसे जैसे मैंने कहा आप भी ऐसे ऐसे फॉलो कर लो। उसके बाद देखना 100% आप आपके फोन में जब भी चार्ज करोगे तो आपका फोन ज्यादा से ज्यादा 20 मिनट या 30 मिनट के अंदर फुल चार्ज हो जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, वीडियो से थोड़ा भी हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके उसके साथ जो बेल है ना वो ऑल बेल पे दबा के जरूर रख देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले दिन अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।